कोलकाता में हुए महिला डॉक्टर के साथ रेप और उसकी हत्या के मामले ने पूरे देश में भूचाल मचा दिया है।
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three double eight nine three six seven पर कॉल करें।
और अब उस लड़ाई के लिए पूरे देश के डॉक्टर एकजुट हो गए हैं। उन्होंने लामबंद होकर मोर्चा खोल दिया है और इंसाफ की दरकार कर रहे हैं। इस मुहिम में अब डॉक्टर ही नहीं बल्कि आम जनता भी शामिल हो गई है। इस वक्त हम कानपुर में हैं और कानपुर में एक टैटू आर्टिस्ट की शॉप पर हैं। तस्वीरें आप साफ तौर से देख सकते हैं कि यहाँ पर जर्नल टैटू बनाए जाते हैं, लोग यहाँ पर आकर टैटू बनवाते हैं, अलग-अलग किस्म के टैटू बनते हैं। लेकिन इस बार यहाँ पर एक खास तरीके का टैटू बनाया जा रहा है और ये टैटू उस बेटी को, उस महिला डॉक्टर को इंसाफ दिलाने के लिए यहाँ पर टैटू बनाया जा रहा है। ये फ्री में टैटू यहाँ पर बन रहा है और ये मुहिम चलाई जा रही है कि जो भी महिलाएं, जो भी पुरुष यहाँ पर आकर टैटू बनवाना चाहते हैं, जस्टिस का टैटू बनवाना चाहते हैं, जो उस महिला डॉक्टर की लड़ाई में इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं, जो मांग कर रहे हैं कि इंसाफ मिले, आज वो लोग यहाँ पर फ्री में टैटू बना रहे हैं। और यहाँ पर आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर गर्ल्स मौजूद हैं जो उस लड़ाई में, उस महिला डॉक्टर की लड़ाई में इंसाफ की मांग कर रही हैं और अपने हाथों पर जस्टिस का टैटू छपवा रही हैं। ये भले ही कोलकाता में ना हो, लेकिन एक देश की बेटी और एक बहन होने के नाते ये उस लड़ाई का हिस्सा बनना चाह रही हैं। और यहाँ पर तमाम लोग हैं, आप तस्वीरें देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ और भी लेडीज बैठी हुई हैं जो जस्टिस का ही टैटू बनवा चुकी हैं और ये उस महिला डॉक्टर के लिए इंसाफ की मांग कर रही हैं कि जिस तरीके से हम बेटियां हैं वैसे ही उस बेटी के साथ गलत हुआ है और उसे इंसाफ मिलना चाहिए। इस इंसाफ की लड़ाई में सिर्फ महिलाएं नहीं, सिर्फ डॉक्टर ही नहीं, बल्कि पुरुष भी अब शामिल हो गए हैं। कानपुर शहर के युवा अब इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और कानपुर की इस शॉप पर आकर फ्री में टैटू बनवा रहे हैं। हमारे साथ फराज हैं, ये टैटू आर्टिस्ट हैं, हम इनसे भी एक बार बात कर लेते हैं कि आखिर ये जो मुहिम है ये किस तरीके से रंग ला रही है और अब इसमें लोग कितना बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। फराज, सबसे पहले तो हम आपसे बात करेंगे कि ये जो जस्टिस के टैटू बन रहे हैं अपने यहाँ फ्री में, ये आइडिया कहाँ से आया है? क्या लोगों ने इसकी डिमांड करी या आपने खुद इसके लिए कोई मुहिम छेड़ी है?
जी नमस्कार, मेरा नाम फ़राज़ जावेद है और मैं एक्सपोज टैटूज़ का संचालक हूँ। और ये हमारे देश के लिए बहुत शर्म की बात है कि इस तरह की घटनाएँ हो रही हैं और हम लोगों को बहुत सख्त से सख्त कदम उठाना चाहिए, क्योंकि मैं एक टैटू आर्टिस्ट हूँ। टैटू एक बहुत अच्छा माध्यम होता है अपने एक्सप्रेशंस को ज़ाहिर करने का, अपनी फीलिंग्स को ज़ाहिर करने का। इसलिए मैंने मुहिम चलाई कि फ्री में जस्टिस का टैटू बनवाएं और खड़े हों ऐसी सिचुएशन में हर महिला के खिलाफ जो भी क्राइम हो रहे हैं, जो भी लोग इस तरह की सोच रखते हैं, मेरे भी घर में मेरी माँ है, मेरी बहन है, बेटियाँ हैं, बहुएँ हैं। मैं चाहता हूँ कि सबकी सुरक्षा के लिए हम सब लोग जैसे खड़े होते आए हैं, हमेशा साथ रहें और उनको भी ज़रा सा भी संकोच नहीं होना चाहिए रात में निकलने के लिए या काम करने के लिए। यह हमारा संविधान कहता है, हमारा ये अधिकार है, सबके लिए एक कानून है, सबके लिए सुरक्षा बराबर होनी चाहिए। और क्योंकि अब ये घटना घटित हो चुकी है तो मैं चाहता हूँ कि इंसाफ मिले, न्याय मिला मिले, जल्द से जल्द एक फास्ट कोर्ट यहाँ पे से होना चाहिए ताकि महिलाओं को तुरंत उसका रिजल्ट मिलना चाहिए। और जो भी दोषी हों, डेफिनेटली सीबीआई जांच हो या अलग-अलग माध्यम से जो भी बेस्ट जांच हो सके, उसको करने के बाद तुरंत उसको, जो भी दोषी हो, तुरंत उसको सज़ा होनी चाहिए ताकि लोग मिसाल बन सके।
अच्छा फराज फराज हम हम आपसे एक बात और करेंगे कि जिस तरीके से डॉक्टर सड़क पर उतर आए हैं महिला डॉक्टर को इंसाफ दिलाने के लिए उसके साथ एक बड़ी ही विभत्स घटना हुई है और उसके लिए इंसाफ मांगा जा रहा है। अभी तक सिर्फ डॉक्टर आंदोलन कर रहे थे, लेकिन अब आम पब्लिक भी इस तरीके की मुहिम में शामिल हो रही है। मुहिम का एक नया तरीका आप लोगों के माध्यम से आया, क्या लग रहा है कितने लोग ऐसे हैं जो आकर यहाँ पर जस्टिस का अपना टैटू बनवा कर गए?
देखिए, जैसे कल ही रक्षाबंधन थी और हम लोग ने, पूरे देश ने, पूरे विश्व ने बहुत अ, अच्छी उत्साह के साथ इस त्यौहार को मनाया है। मैंने कल से ये स्कीम लागू करी है और आज बहुत सारे आप लोग देख रहे हैं कि आ रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरी इस पहल से इतने सारे लोग इंस्पायर हो रहे हैं और आके फ्री में इसका टैटू करवा रहे हैं जस्टिस के नाम का, क्योंकि वो अपनी अ, अपनी फीलिंग्स दिखाना चाह रहे हैं कि कैसे वो इसके खिलाफ खड़े हो सके और अपना कंट्रीब्यूशन दे सकें। तो हम लोग अपने अपने माध्यम से जो भी अपना व्यापार कर रहे हैं, जो भी कुछ भी कार्यशैली कर रहे हैं, अपने कार्यशैली के माध्यम से हम लोग इसका प्रोटेस्ट करना चाहिए। और मैं तो सिर्फ यही मांग करूंगा कि जो भी दोषी हो उसको सरेआम सज़ा मिले, ताकि जो भी क्राइम करने की सोच रहा हो उसकी रूह कांप जाए। और
तो देखिए अपने हुनर से एक जो जस्टिस की मांग है, जो इंसाफ की लड़ाई है, उसे इन्होंने यहाँ पर दिखाया है। एक लेडी है यहाँ पर, वो जस्टिस का टैटू भी बनवा रही हैं, हम उनसे बात कर लें। मैम, ये टैटू आप क्यों बनवा रही हैं?
कोलकाता में जो अभी केस हुआ है रेप केस का, उससे रिलेटेड हम लोग टैटू बनवा रहे हैं क्योंकि हम सभी बाहर निकलते हैं लेडीज़ और वहाँ पे हॉस्पिटल में रह के एक लड़की, वो भी डॉक्टर थी और उनके साथ ऐसे रेप केस हो गया, तो हम सभी को जस्टिस चाहिए उनके लिए और हमारे सभी जितनी भी लेडीज़ हैं अपने घर से बाहर निकलती हैं उन सभी के लिए हम चाहते
तो क्या लग रहा है कि यहाँ से बैठकर आप लोग इस तरीके का जो टैटू बनवा रहे हैं, उससे क्या उस मुहिम में, उस जो इंसाफ की लड़ाई है उसमें शामिल होना चाह रहे हैं?
हैं, उसमें शामिल होना चाहते हैं हम लोग।
तो देखिए, जो इंसाफ की जो लड़ाई है, जो महिला डॉक्टर के लिए लड़ाई चल रही है पूरे देश में, उसका हिस्सा बन रहे हैं हाथों पर जस्टिस का टैटू लगवा के। कुछ और भी लोग हैं, उन लोगों से भी बात कर लें। मैम, एक महिला होने के नाते आप सिर्फ इतनी बात करेंगे कि जो जस्टिस की बात है, जिस तरीके से कोलकाता में कांड हुआ है, उसको लेकर अब आप लोग हाथों पर टैटू बनवा रहे हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं?
सर मैसेज मैं ये देना चाहती हूँ कि जो उनके पेरेंट्स इस वक्त फेस कर रहे हैं, जो जितना उस लड़की ने दर्द झेला है, जो भी है, हम बस उसको ये मतलब नहीं साथ उसके साथ खड़े होके नहीं रह सकते, लेकिन हम दूर से उसको ये दिलासा देना चाहते हैं कि भले आप हमसे हमारी आपकी दूरी है, लेकिन हम आपके साथ खड़े हुए हैं। हम चाहते हैं कि आपकी बेटी ने जो दर्द झेला है, वो हम लोग भी फील कर सकते हैं कि वो उसको क्या दर्द झेला हो, क्या दर्द हुआ हो।
अच्छा, सड़क पर आप भी निकलती हैं, नौकरी बहुत सी महिलाएं हैं जो करती हैं, घर वापसी आते होंगे, बहुत से ऐसे लोग समाज में टकराते होंगे, देखते होंगे, क्या लगता है कितना महफूज आप लोग, कितना सुरक्षित अपने आप को महसूस करते
सर मैं यही कहना चाहूँगी, जो अभी ये कांड हुआ है, जो खुद एक लेडी डॉक्टर थी, उनके साथ ये कांड हो गया। हम लोग तो एक आम आदमी हैं, हम लोग को तो और ज़्यादा डर लगा रहता है कि घर से कैसे निकले, कैसे ना निकले। तो इस बिहाफ पे तो मैं यही चाहूँगी कि उसको जल्द से जल्द जस्टिस मिले और जो भी जो आरोपी हैं उनको बस फांसी दिया जाए। या मैं तो ये चाहूँगी जो दर्द उसने झेला है उस वही दर्द उसको भी मतलब दिया जाए तो समझ में आए कि हाँ कितनी तकलीफ़ होती है जब कोई इस तरीके का क्राइम करता है।
हैं? तो ये ये जो टैटू आपने बनवाया है, ये टैटू का मकसद क्या है?
सर मकसद मेरा ये है कि मैं अ, ये कि मतलब हम ये जताना चाहते हैं कि जल्द से जल्द उस आरोपी को फांसी दी जाए या न्याय मिलना चाहिए बस।
तो देखिए, जो जिस इंसाफ की मांग चल रही है उसके लिए अब लोग लामबंद हो रहे हैं, आम लोग भी लामबंद हो रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखाना चाहते हैं कि यहाँ पर इस टैटू आर्ट, आर्टिस्ट की शॉप पर तमाम पोस्टर लगे हैं, जस्टिस के पोस्टर लगे हैं, इंसाफ उस, उस महिला डॉक्टर के लिए मांगा जा रहा है और उसी के चलते ये अनोखी मुहिम चलाई जा रही है, जिस मुहिम में इंसाफ की मांग हो रही है। यहाँ पर महिलाएं भी हैं, कुछ लड़कियां हैं, कुछ युवा हैं, हम उनसे ही बात कर लेते हैं कि आखिर जो कोलकाता में कांड हुआ है उसको लेकर अब आप इस अनोखे अंदाज में कैसे उस लड़ाई में इंसाफ मांग रहे हैं। सर, पहले तो आपसे बात करेंगे कि किस तरीके से इंसाफ आप लोग मांग रहे हैं, ये अनोखा तरीका है इंसाफ के लिए, आप लोग मतलब यहीं से उस लड़ाई को लड़ रहे हैं।
हम लोग इसलिए आए हैं कि हम लोग उसी भीड़ का हिस्सा हैं, जिस भीड़ में लोग खड़े हैं इंसाफ के लिए। हम लोग भी उसी भीड़ का हिस्सा बनना चाहते हैं और जल्द से जल्द इंसाफ चाहते हैं और आरोपियों को जितना हो सके उतनी जल्दी जो है उनको सज़ा मिलनी चाहिए और जितनी हो सके उतनी जल्दी सज़ा मिलनी चाहिए।
तो देखिए, जो शहर का युवा है वो अब अपने अनोखे अंदाज में इस मुहिम का हिस्सा बनना चाह रहा है। जिस महिला डॉक्टर के साथ इतनी विभत्स घटना हुई है, उस घटना को लेकर अब लोग जागरूक भी हैं और लामबंद भी हो रहे हैं। तो अब देखना है कि कानपुर में जब आम जनता जस्टिस के लिए इस अनोखे प्रदर्शन को कर रही है, इस तरीके का नया तरीका निकाल रही है, तो कितनी जल्दी जो कोलकाता कांड है उसमें इंसाफ मिलता है और जो दोषी हैं वो कितनी जल्दी कानून के शिकंजे में आते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।